नमस्कार मैं हूं कमल श्रीमाली आपका स्वागत अभिनंदन मेरे चैनल खेल ग्रहों का में हम बात करें सितंबर 2019 के रासिफल की मां के आरम मैं सूर्य बुद्ध मंगल और शुक्र सभी एक साथ में सिंग रासिम विराज माने हैं बुद्ध और शुक्र साथ में होने का मतलब ही है कि व्यक्ति बहुत ज्यादा लॉजिकल है बहुत ज्यादा जिग्यास हुए बहुत ज्यादा क्यूरिसिटी है हर चीज के बचे वह रीजन डूंडेगा रीजन समझ माएगा तो बात मानेगा सूरियो और मंगल दोनों ही एक साथ में लगन में विराज मानें सूरियो को ग्राउं का राजा का जाता है मंगल को सैनपती तो सूरिय और मंगल का मतलब है एक ही व्यक्ति के पास में दो पॉर्टफोलियो है वही राजा भी है ता प्रदानमती भी वही है रक्षा मंत्री भी वही है ऐसी इस्तितिम क्या होगा कि एग्रेशन स्टेट फॉर्वर्ड शॉर्ट टेमपर जिद ये सभी कुछ आप में ह होगा और इन सबसे आप सिर्फ परशान ही हो सकते हैं कोई भी वक्ति आवेश और क्रोश से सुखी नहीं हो सकता सूरिय तो सत्रा सितंबर को बदल जाएंगे अगली रासिम चले जाएंगे कन्या रासिम चले जाएंगे मंगल को आगे परवर्टित होने में 24 सितंबर 2019 तक का वक्त लगेगा तो ऐसी इस्तिति में आपने अपने उपर नियंतरन रखना है ध्यान रखना है जैसा कि हर माह हम बात करते हैं बहुत सारे सेक्टर्स पर सबसे पहले हम लेते हैं गेन और वेल्ट अतात आय और संपती उसके बाद में पारवारिक सुक उसके बाद में शिक्षा शत्रू या रोग उसके बाद में वैवैक सुक दमपत्य सुक उसके बाद में हम बात करते ह आपके केरियर की आपके बिजनस की फिर बात करते हैं ट्रैवलिंग्स की तो इन सभी जो गटना ग्रम है या जो कुछ भी ग्रह स्थिती है उस पर आपकी रासी पर क्या प्रभाव पड़ेगा यही जानने का उद्देश रासी बलका माध्यम में आप सही समझें यह प्रोग् अच्छी या बुरी वह सब बाई हाट होगी आप फिलिंग जिसको बोलते हैं वह सब बाई हाट होता है आपके जो रदय है उसी से सुख या दुख की कलपना हो सकती है उसका action reaction जरूर दिमाग से होता है और इसी लिए सबसे फास्ट अरकर कोई ग्रह है जिसको दिल और दि दिन तक continue घटता रहेगा इसलिए अनेस्टेबिलिटी यह सब चनमा का गुण है सबसे फास्ट चनमा इसलिए दिल और दिमाग दो चीज का कारण दो चीज को नियंतित करने का अधिकार चनमा पर है और सारे देवी देवता में सरफ और सरफ महादेव ऐसे हैं जिनोंने अपन ग्रह है अधाद बुद्ध है और इस बुद्ध के दोनों ही बावपाशनी की दस्ती है उसके बावजूद भी मैं यह बोल सकता हूं कि 10 सितंबर 2019 को बुद्ध उच्छे रासी में चले जाएंगे ऐसी इस्तिति में गेन और वेल्थ दोनों में ही इंप्रुमेंट आएगा दोनों से ही आप खुश हो जाएंगे प्रसन हो जाएंगे अथा जो भी दोनों सेक्टर है वहां से आपके जो प्रिया से आपने जो अकांसा देख रखी है आपने जो सोच रखा है सपना देख रखा है वह सब कुछ आपके सामने सफलता के रूप में सच होता दिखाई दे वो success के रास्ते पर होगी और सही planning होगी अब जिसको idea भी देंगे वो भी सब को सही लगेगा और उससे उनको भी lab होगा इसलिए आपकी जो भी योजना हो वो आप योजना को बहुत बड़ा बनाईए सोचिए बड़ा सोचिए योजना बनाईए बड़ी बनाईए अता thinking big gain big यह principle को आपने accept करना है इससे आपको जो कुछ भी success मिलेगी वो आपकी expectation से कहीं ज्यादा better success मिलेगी unexpected gain साइद इसी को कहते है तो income के मामले में 18 सितंबर 2019 से जो ही शनी मारगी हो जाएगा आपको राहत मिलने लगेगी क्योंकि शनी जो की वक्री थे पापी ग्रह होकर के वक साथी क्रूर हो जाता है तो उसका परणाम हमेशा negative ही आएगा सनी जो की आपकी रासी कुलने सप्तमबाव को 11th house gain को और साथ में second house को देख रहे हैं तो उन्होंने अप्रेल से लगा करके जो इस्तिति आपके साथ में की है इतने मातक उनसे आप संत्रस्त हो चुके हैं को यह अंतिम 200 दिन सबसे ज़्यादा खराब है सबसे ज़्यादा प्रतिकूल है सबसे ज़्यादा घातक परिणाम देने वाले हैं इसने जिन लोगों को भी सनी की साथी साथी चल रही है जी हां मैं आपको सही बोल रहा हूं जिन लोगों की रस्चिक रासी है उन लोगों क यह सनी की साथी का अंतिम 200 दिन चल रहे हैं उसके बाद में धनूरासी मकरासी और कुमरासी इन तीन रासियों को सनी की साथी चलेगी अता जो सनी की साथी को अंतिम दिन चल रहे हैं वो व्रस्चिक रासी को चल रहे हैं 200 अंतिम 200 दिन उस समय शनी लास्ट में रहता है अता ग कारे कलाप हैं उनको नियंतित करें बहुत देख बाल करके काम करें आज जो आप सही सोच रहें वो कल आपके लिए गलत हो सकता है इसने युनानिमसली डिसजन लें आप अपने से अपने घरवालों से पतनी से भाई बैनों से सबसे पूछ करके फिर आगे बढ़ें तो आपक के मामले में मैंने आपको जैसा बताया कि आपकी जो भी योजना होंगी वह सफल रहेंगी दो धन के टाइम पिरिड आपको गेंद देगा अथा 10 सेप्टेंबर 2019 से आपके लिए बैटर टाइम पिरड़ है गेंद के मामले में भी वेल्ट के मामले में भी सस्वाल से सम्मद यदि बिगड़े वे थे तो अब ठीक हो जाएंगे कोई रास्ता निकल जाएगा आपके अपने सकता हूँ आपको आगे बढ़ना चाहिए अब आते हैं पारिवार एक सुक्ति और ब्रस्पती वहां पर इस्तिते ब्रस्पती जहां पर होते हैं उससे ज्यादा जहां देखते हैं वहां पर इंप्रूमेंट देते हैं वहां पर फाइदा देते हैं तो ब्रस्पती रासी से 8 ताउस पर, रासी से 10 ताउस पर, रासी से 12 ताउस पर देख रहे हैं, और जो मंगल है, फूर्ट ताउस के लॉड वो मंगल अभी लगनम हैं, और लगनमें कोई भी ग्रह बैठा हुआ, उसको दोस्ट नहीं लगता है, उसको खराब नहीं बोला जाता है तो मंगल की दस्ती कुंडली में फोर ता, उस पर है, to आपको परिवार एक सुख मिलेगा, लेकि गेंकि शाथ आपको परिवार वालों के साथ में कुछ ने कुछ मामलों में दोचार होना ही पड़ेगा, क्योंकि मंगल की दस्ती है, मंगल आवेश का अधिपती है, मंगल लड़े जगड़े कराने का अधिपती है, कोई इनकोई मामले में आप आवेश ही हो सकते हैं, क्योंकि समय ऐसा चल रहा है, आप अपना आवेश, अपना कुरोध छुपा नहीं पाएंगे, और लोग यही चाहते हैं, आपको उकसाएंगे, अपना विस्पोटर गरूप दिखाएं, जो नहीं बोलना चाहिए, वो भी दिखला है, और फिर वो घरवाले ही बोल पाएंगे, देखो इन्होंने ऐसा बोल दिया, तो आपने समझ करके चलना है, कि लोगों के उकसावे से आपने नहीं उफनना है, नहीं एक्ष्टा वर् मामले में ये समय अच्छा है, बोमी बाउन वाहन के मामले में बोल सकते हैं, ये समय अच्छा है, आपके लिए यदि कुछ खरीदना चाहते हैं, कुछ रिनोवशन कराना चाहते हैं, तो आपके लिए समय ठीक है, फिर भी उसको लिमिट में करके ही काम कीजेगा, ऐसा नही की सिंग रासी है उन व्यक्तियों को फिफ्ट आउस का अधिपती सिक्सा बाव का अधिपती संतान बाव का अधिपती ब्रस्पती है एक तिरिकोंड का अधिपती केंद्र में जाने से स्थिति अनुकूल है राज्यों के स्थिति बनी हुई है अताथ ब्रस्पती आपके मंगल जब कन्या रासी में चले जाएंगे तो उनकी फोर्थ रस्ती सिक्सा वाव पर होगी यह भी एक अच्छा प्रजणाम आप बोल सकते हैं क्योंकि मंगल और ब्रस्पति को मित्र का जाता है जो कुछ भी कॉमर्स के स्टुडن्ट है या कोई ऐसे वक्ति हैं जो टीचर्स की ट्रेनिंग कर रहे हैं या जो बी एड। एमेड उसकी पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए ये समय बहुत अच्छा कह सकता हूँ, और जो साइंस के स्टुडेंट हैं, उनके लिए मैं बहुत ही साफदानी से टाइम पिरोड को पार करने का बोलूँगा, क्योंकि फिफ्ट आउस में शनी और केतु एक साथ में विराज का भी है, फिफ्ट आउस का अर्थ यहां पे डे टूडे की इंकम से है, शनी वहां जाकर के फाइनिशल वरीज देने का काम करता है, अध्याद व्यक्ति को रिसोसेज जो इंकम से तोड़ देता है, वहां से वीक कर लिता है, इसलिए सावदान रहना जरूरी है, अपने रि से लोगों को स्टेडी बीच में छोड़ने के लिए कारण उपस्तित हो जाएंगे, ऐसे कारण आ जाएंगे, उनको यह ध्यान में रखना चाहिए, कि यह स्टिती टेंप्रेरी है, यह स्टिती पर्माने नहीं रहेगी, इससे कोई भी टेंप्रेरी प्रॉलम से निरास नही उठाना है, जिससे की आपको वापस इस स्टेडी को कंटीनू करने में परिशानी आ जाए, साथ ही साथ, जो फिफ्ता उसे हो संतान का भी है, तो संतान से सम्मंदित भी तकलीफें आ सकती है, संतान का अदूरापन क्या हो सकता है, सिक्सा का अदूरापन तो यह होता है, कि सिख्षा को बीच में छोड़ दिया जाए या जो सब्जक्ट आप लेना चाते दे वह सब्जक्ट आपको नहीं मिल पाए जो आप करना चाते दे वह अपनी जिंदगी में ना कर पाए जो आपने पढ़ाई की थी उसका आपकी life में फाइदा ना पाया लेकिन संतान का दूरपन अतान मिसकरे जाओ सकता है आबोर्शन हो सकता है वो इस्तितियां भी केतु के माधियम से देखी जाती है फिफ्टाव संतान का है तो संतान का दूरपन का मतलब यही है कि कि तू उस रूप में आपको प्रतिफल दे सकता है तो जो बेहने प्रेगनेंट है गर्वती है उनको बहुत ज्यादा केरफूल रहना है इस समय काल में जो सिंग रासी की सिंग रासी की लेडीज है सिंग रास कर सकती हैं तो कि उपाई करने का प्रियास करें चोटा सा मंतर ए ओम केम के तवे नमझ इतना सा छोटा मंत्र आराम से बैठे बैठे भी जब सकती हैं और अगर हो सके तो हर मंगलवार को लौकी या नूरी का प्रियाई हैं आपके जीवन में शत्रू आ जाएंगे तो भी आपको परशान करेंगे आपके जीवन में रोग आ जाएंगे तो भी वो आपको परशान करेंगे लेकिन यहां पर शनी अपने से 12 भाव में है नेगेटिव का नेगेटिव यहां पर पॉजिटिव बोल सकते हैं लेकिन फिर भी आपको ये ध्यान जरूर रखना चाहिए क्योंकि कुंडली में सिवन्त आउस का लॉड भी शनी है और सिक्स आउस का लॉड भी एक ही ग्रह है वो शनी है इसलिए 18 सितंबर 2019 के बाद में रोगों में राहत जरूर मिलेगी और शनी के जो रोग हैं वो हैं गु देखी जा सकती है तो सनी के जो रोग हैं वो आपको परशान करेंगे लिए 18 सितंबर के बाद में आपको राहत भी मिलेगी एनिमीज की बात जहां तक करें तो एनिमीज से जो भी आप परशान है जो भी कोट कर चरी के मामले चल रहे हैं जो भी कलेश या वादविवा चल गात वादे हैं उसमें भी आपको केरफुल रहना चाहिए क्योंकि जो ही सूर्य आपकी रासी से चेंज हो जाएगा अता सेवन्टिं सेप्टमबर को सूर्य अगली रासी कन्या-रासी में चल जाएंगे वाँ से आपको सम्भावना हैं कि इस्तिति आपके नियंतनमा जाए, इस्तिती आपके अनुकूल हो जाए, फिर भी आपने सेप्टमबर माम में जो कुछ भी मामले हैं, कोट कचरी के मामले हैं, उनसे जरूर सावदान रहना चाहिए, और अपनी और से आपने दावेदारी नहीं करनी है, कि जो कुछ भी होगा, वो कोट में देखेंगे, ऐसा करने से फाइदा नहीं होगा, और कोट के इसमें अकसर यही देखा गया है, जीतने वाला भी हारने वाला हारता है, और हारने वाला भी हारता ही है, दोनों ही नुकसान में रहते हैं, अर्टी मेडली गेन किसी को भी नहीं होता है, और सिरफ और सिरफ जो आपके सिम आती है परशानी आती है टाइम खराब होना होता है और आपके पैसे का लॉस होता है वो अलग आईए अब बात करते हैं सेवन ताउस की सेवन ताउस का अर्थ यहां पर दंपज सुक है ग्रस सुक है आपकी लाइफ का बैटर हाफ है तो साथवे घर का अधिपति शनी है और सनी की तीसी जस्ती कुंडली में सेवन ताउस पर है तो जब सेवन ताउस पर जस्ती है तो ऐसे इस्तितिम क्या होगा कि जो भी ग्रस सुक दंपज सुक है उसमें भी इंप्रूमेंट आना स्टार्ट हो जाएगा जब शनी मारगी हो जाएंगे क्योंकि सनी की जहां जहां पर जस्ती है वह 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 पर जो संभावन थी नेगाटिविटी की वह सब कुछ ठीक होंगी वह सब कुछ शुक्र अगली राशी में जाएगा अथात 9 सेप्टमबर को शुक्र चेंज हो करके कन्यारासी में चले जाएगे अपने नीच साती के स्वास्ति पर ज्यादा केयर करना पड़ेगा ज्यादा ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि शुक्र सेवंता उसका कारक माना जाता है भूख सुका कारक माना जाता है तो शुक्र जब नेगेटिव होंगे तो सुख में कमी करेंगे जो उनका पार्ट है जो उनका को इनको का सुनी आप दोनों के बीच में हो सकती है और जो लोग जो रिलेशन में है जो लोग अटेश्मेंट में उन लोगों को बहुत ज्यादा केरफूल रहना पड़ेगा क्योंकि शुक्र नीच रासी का होने से आपसी दरार और ज्यादा बढ़ सकती है जो पिछले समय से चली आ रहे थी जो अप ठीक करने की कोशिष कर रहे थे वो जो डिस्टेंस है वो जो आपके बीच में अनबन है आपके बीच में ठीकAy ये misunderstanding है एक प्रकार डिस्टेंस आ गया है उस चीज़ को पाटने में आपको ज्यादा मेनत करनी पड़ेगी क्योंकि ये समय उस situation को और critical कर सकता है और weak कर सकता है बिगार सकता है लेकिन सब मिला करके जो ग्रस्ट सुख है दांपत सुख है वो जरूर आपके लिए 18 सितंबर के बा नियंतरित करने के लिए आईए अब बात करते हैं केरियर की अतात है टेंथा उसकी तो टेंथा उस से करम देखा जाता है और जब करते हैं तब ही आपको लाब की संभावनाई बनती है बिना करम के लाब नहीं हो सकता है तो जो लोग जौब कर रहे हैं जो भी लोग नौकर services में हैं उन लोगों के लिए ये समय ठीक है और अगला समय अताथ 5 November 2019 को जब ब्रस्पती बदल जाएगा इससे अच्छा समय आएगा इससे better improvement आएगी इसलिए अगर आप switch over करना चाहते हैं यदि आप change करना चाहते हैं तो ये समय आपके लिए अच्छा है ये समय में किये वे प्रियास आपकी नौकरी में भी improvement आएगी और साथ इसाब आपको यदि आगे बढ़ने success देने वाला है जो businessman है जो लोग भी बिजनस कर रहे हैं यदि वो media से related है fashion and cosmetic gift आर्टिकल रेडिमेंट गार्मेंट इवेंट entertainment मीडिया electronics जैंसें ज्वेल्री इमिटेशन ज्वेल्री शो बिजनस handicraft antique flowers जो भी शो बिजनस करते हैं शंगार प्रसादन से related जो लोग हैं वो लोगों को business में बहुत ज्यादा केरफूल रहना पड़ेगा क्योंकि इस समय 9 September को आपके पॉर्टफोलियो के लॉड्ड आपके business के लॉड नेगेटिव होने जा रहे हैं इसलिए एक speed जो है वो speed कम हो जाएगी शनी चाए 18 September को मार की हो जाएंगे उसमें इंकम में improvement आ जाएगी अथा जो आपका बकाया पैसा है वो आपको मिल सकता है जो आप effort करेंगे पैसे को पाने के लिए वो जरूर हो जाएगा नहीं ने बनाए रखना है और ऐसी planning करनी है कि उस slow में भी आपका काम continue चलता रहे क्योंकि ग्रह अपना जो फल है वो देंगे जरूर हमको active होकर करके उस फलों को नियंतित करना है अच्छा है तो और ज्यादा अच्छा लेना है और negative है तो हमें control करना है साथ ही साथ जो भी लोग finance related काम करते हैं जो भी लोग marketing related काम करते हैं जो टीचर से प्रॉपेसर है लेक्चरर हैं उन लोगों को इस समय बहुत अच्छी success मिलेगी उन लोगों को name firm भी अच्छा मिलेगा उन लोगों को gain भी अच्छा मिलेगा और साथ में यश्क का गुणगान भी होगा अताद ये टाइम प्रेड़ आपके लिए सक्सेस का है अब बात करते हैं हम ट्रेवलिंग की तो कुंडली में 12 आउस पर रासी कुंडली में 12 आउस पर ब्रेस्पती की जस्टी है तो ब्रेस्पती फाइनेंस लॉड भी है ब्रेस् सक्तम का अधिपती भी है धर्म करम का अधिपती भी है तो आपका जो ख़र्च लिए personal loan के लिए try कर रहे हैं यदि अपने संबंधियों के पास में या किसी और meeting में जा करके यदि अपने business के लिए कोई लोगों से मिल करके partner को ढूंड रहे हैं अपने सयोग्यों को ढूंड रहे हैं तो वो यातना जरूर आपकी success हो जाएंगी वो यातना आपके लिए सफलता जाय करेंगी और उसमें आपका काम सत्प्रतिशत बनने के योग हैं तो जो expenses की बात है expenses होंगे expenses हो हम पैसा इसलिए कमाते हैं कि हम खर्च कर पाएं और खर्च इसलिए करते हैं कि जो हमारा उदेश है वो पूरा हो पाएं तो यहां पर जो आप खर्च करेंगे वो आपको चुबेगा नहीं वो जो यातना करेंगी वो आपको चुबे भी नहीं अता जो भी यातना आप्करेंगे चाह अपने से चले जाएं चाहे एब्रोड चले जाएं क्योंकि यह जो स्तिति है six ताउस eight ताउस और twelfth ताउस की जो स्तिति है कि eight ताउस का स्वामी वह ब्रसपती है वह कुणली में twelfth ताउस को देखता है इसलिए एब्रोड की यात्राएं भी finance के लिए की गई हो अपने business को बढ़ाने के लिए यात्राई करें या कोई लोग घुमने फिटने के लिए यात्राई करें और हो सकता है कुछ लोग तीर्ट यात्रा के लिए विदेश चले जाएं हो सकता है Vatican City इसी लिए famous है तो इस अंदर में ठीकी जो भी आपके प्रियास होंगे वो आपको सफलता देगे आई ये अब बात कतें उपायों की तो सिंगरासी के व्यक्ति जो की सुख से अतात अमने पाधjorik सुख से समस्याएं देखएंगे तो साती सात जो रिलेशन में हैं वो लोग समस्याएं देख सकते हैं और साती सात जो रोग कि उपाई आपने करना है क्योंकि कि आप की रास है उन लोगों को सूरिय का मंथर या अवश्य करना चाहिके और रोजना सूरि को अर्गे कैसे देना चाहिए यह में बहुत बार बतला चुका हूँ एक तांबे का पात्र लेना है उसमें पानी डालना है उसमें थोड़ा सा कुंकुम डालना है थोड़ा गुड़ या चीनी मिक्स करनी है और साथी सा लाल रंग का पुस्प या गुड़ल का पुस्प मिल जाए तो और और सरुसे उस्ते और ज् जल गिरना चाहिए लोग कई लोग यह बोलता है कि मेरे पाउं में जल गिर गिर गया ऐसा कुछ भी नहीं है कोई समस्या नहीं है जल कहीं कहीं तो गिरेगा यह गिरेगा तो आपने सूर्य को अर्ग देना है यह आपने हमेशा ध्यान रखना है सूर्य का सूर्य का कवच होता यदि कोई व्यक्ति अपने सेनकक्स में अपने बैट के पास में पिरामिट रखना चाहता है तो सूरी ग्रह का पिरामिट रखे अत्यात अपनी रासी का पिरामिट रख करके उनके सुब फल प्राप्त कर सकता है सूरी के लिए 12 अधितिक कवश्टो है ये साथी साथ सूरी स्तोत्र का पाट या नवगरे स्तोत्र का पाट करके भी आप काफी कुछ राहत प्राप्त कर सकते हैं जो लोग अपने पारिवारिक इस्तिती में कला का सामना करेंगे, उन लोगों को बजरंग बांड का पाट करना चाहिए, हर मंगलवार को हनमान मंदिर में जाके सिंदूर का चोला चड़ाना चाहिए, जो लोग financial trouble में हैं, उन लोगों को सनी से समधित उपाय करने चाहिए, अ लोगों को भी सनी के उपाय करने चाहिए, आपको ये हमारा कारेकरम कैसा लगा, जो कुछ भी आपके सुझावें, वो comment box में देने का जरूर प्रियास करें, और यदि कोई आलोशना हो, नहीं संकोच आप लिख सकते हैं, क्योंकि आपके आलोशनाओं से ही हमें वापस अप पहुचाने का प्रियास करेंगे, हमेशे की तरह इस बार भी मैं यही कहूंगा, स्वस्त रहिए, प्रसन रहिए, अपना अपने छोटे बच्चों का और अपने घर के बुजुर्गों का खैल रखिए, और अपने आसपास के वातावरण को इतना सुध रखिए, कि हमें आगे आने वाली पीडियों को हवा और पानी की समस्या न देखनी पड़े, नमस्कार